योगा हमारे जीवन के संतुलन को बनाये रखता है ज़िनियमित रूप से योगा किया जाए तो हम एक अच्छे स्वस्त जीवन को जी सकते हैं अगर आप धनुसासन योग को नियमित रूप से करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए ही है अगर आप धनुसासन योग नहीं कर रहे हैं तो या मेरा दावा है कि आज से ही आप धनुसासन योग करना स्टार्ट कर देंगे आज में धनुसासन योग के पाँच ऐसे बेनीफिट्स बताने वाला हूँ जिसे सुनकर आप अपने आपको रोग नहीं पाएंगे इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं धनुसासन योग के बेनीफिट्स जानने से पहले सबसे पहले ये जान लेते हैं कि धनुसासन योग होता कैसे है सबसे पहले आप पेट के बन लेट जाएं अब सांस छोडते हुए घुतनों को मोड़ें और दोनों पंजों को पकड़ें फिर सांस छोडते हुए आपने सिर्चेस्ट और चांगों को ऊपर की ओर उठाएं अब सरीर के भाग को पेट के नीचले हिस्से में लेने की कोसिस करें जब आपको अपनी प्रारंबिक इस्तिती में आना हो तो सास छोड़ते हुए नीचे की ओरा है यह एक चक्र पूरा हुआ शुरुवाती दौर में आप एक या दो चक्र से अधिक न करें फिर आप धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं आईए आप यह चांड लेते हैं कि धनुसासान योग करने के फाइदे क्या क्या है बेनिफिट नंबर वन मोटापा घटाने में यदि आप भी अपनी बढ़ती हुई चर्वी से परेसान है तो यह धनुसासान योग आप लिए ब्रह्मभास्त साबित होने वाला है धनुसासान योग नियमित रूप से करने पर आपकी पेट की चर्वी जादूई रूप से गयाब हो जाएगी और महल दस दिनों में ही आपको इसका फाइदा दिखने लगेगा दाइबटीज में फाइदे मन यह योग इंसुलिन के स्राव को बढ़ाता है जिसके करण आपका सुगर संतुलन में रहता है बेनिफिट नमबर तीन कमर दर्द में फाइदे मन यदि आपकी कमर दिन भर के कामों से ठक कर दर्द करने लगती है तो यह योग अभ्यास आपकी कमर के दल्द को छूमंतर कर देगी और महल दस दिनों के इस योग अभ्यास से आपको फाइदा दिखने लगेगा बेनिफिट नमबर चार कब्स को खत्म करे यह योग अभ्यास एंजाइम के स्राव को बढ़ा देता है जिसके कारण आपकी अपच और कब्स दूर हो जाती है बेनिफिट नमबर पाँच थारेट में फाइदे मन यह योग अभ्यास थारेट ग्रंतियों को उत्तेजित करती है जिसके कारण जो लोग थारेट से पीडित होते हैं उनको बहुत फाइदा पहुंचता है अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद